6 सितंबर की वो रात जिसका हम भारतीय अवैज्ञानिक लगभग महीने भर से इंतजार कर रहे थे। इसका कारण 22 जुलाई को श्री सतीश धवन स्पेस स्टेशन से छोड़ा गया चंद्रयान टू 6 सितंबर की रात को चंद्रमा पर लैंड करने वाला था। सब कुछ प्लान के मुताबिक ही चल रहा था। इसरो के सभी वैज्ञानिक प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी तथा भारत के प्रतिभाशाली स्कूली बच्चों के साथ 135 करोड़ की भारतीय जनता इस ऐतिहासिक यात्रा का गवाह बनने जा रही थी। भारतीय युवा भी इसे टेलीविज़न स्क्रीन पर तथा अन्य भारतीय युवा इसे मोबाइल स्क्रीन पर देख रहे थे। चंद्रयान की लैंडिंग चंद्रमा पर एक बजकर पचपन मिनट पर होनी थी। इसरो के चेयरमैन ने पहले ही कहा था कि चंद्रमा पर लैंड करते समय अंतिम के पंद्रह मिनट काफ़ी मुश्किल भरे होंगे और जैसे जैसे Vikramlander चाँद की सरफेस के पास पहुंचता जा रहा था, वैसे ही सभी के अंदर बेचैनी बढ़ती जा रही थी और साथ में एक खुशी खुशी इतिहास रचने की तथा विश्व में अपनी प्रतिभा का परिचय कराने की। लेकिन तभी चाँद की सतह पर लैंड कर रहे Vikramlander का संपर्क चाँद की सतह से मात्र 2.1 किलोमीटर की दूरी पर ही टूट गया। जिस समय इसका संपर्क टूटा उस समय केवल मिशन में उनहत्तर सेकंड ही बाकी थे। Vikramlander से संपर्क टूटने के बाद उससे संपर्क करने के लिए काफ़ी प्रयास किए गए, लेकिन जल्द ही सभी वैज्ञानिकों के चेहरे पर मायूसी सी छा गई। इस अवसर पर इसरो के चेयरमैन के सिवन काफ़ी भावुक हो गए। भारत के जाबाज वैज्ञानिकों की लगभग 10 साल की मेहनत लगभग असफल ही हो चुकी थी, जिसके कारण सभी वैज्ञानिक उदास थे और सभी भारतीय जिस खुशखबरी का इंतजार कर रहे थे वह तो चाँद की रहस्यमयी दक्षिणी ध्रुवों में समा गई। तथा अंत में के सिवन ने अंतिम घोषणा करते हुए कहा कि सब कुछ प्लान के मुताबिक ही चल रहा था, लेकिन चाँद से 2.1 किलोमीटर की दूरी पर ही हमारा विक्रम से संपर्क टूट गया और हम संपर्क टूटने के पहले लैंडर के द्वारा भेजे गए आंकड़ों का अध्ययन कर रहे हैं। इन सभी वाक्यों को कहते हुए के सिवन की जुबान कांप रही थी, जो कि उनकी भावुकता को चिन्हित कर रही थी। इस मायूसी के माहौल में भारत के लोकप्रिय नेता नरेंद्र मोदी जी ने वैज्ञानिकों को सांत्वना देते हुए कहा कि विज्ञान में असफलता नाम का कोई शब्द नहीं होता, विज्ञान में प्रयोग और प्रयास ही होते हैं। और उन्होंने हर घड़ी में वैज्ञानिकों के साथ रहने की भी बात कही। जिस चीज़ का इंतज़ार हम कर रहे थे फ़िलहाल वह तो हमें न मिल सकी, लेकिन इस समय हम एक अच्छे नागरिक के रूप में वैज्ञानिकों की हौसला अफजाई करना चाहिए। भले ही लैंडर विक्रम का संपर्क ग्राउंड स्टेशन से टूट गया हो, लेकिन चंद्रयान टू के ही एक हिस्से ऑर्बिटर जो कि चाँद की परिक्रमा कर रहा है और वह चाँद की सतह का इमेज सेंड कर चुका है, जिससे Vikramlander की खबर मिलने की संभावना है।
और अंत में दोस्तों, आपसे उम्मीद करता हूं कि वीडियो पसंद आई होगी और अगर आपको यह वीडियो पसंद आई हो तो हमारी चैनल Snow Facts को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ऑन कर दें।